नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं Vivek Audichya आप सभी बच्चा पार्टी का हार्दिक स्वागत, वंदन, चंदन और दोस्तों अभिनंदन करता हूं आपके अपने platform Unacademy Acharya पर। फ्रेंड्स, जैसा ही आपने थंबनेल देखा कि बीएड बाहर DSSSB PRT से, आपने तुरंत ही इस वीडियो को क्लिक किया। चलिए आइए मैं बताता हूं कि क्या है ये सिनेरियो, क्या है ये वीडियो बनाने की जरूरत क्या पड़ी, इसके बारे में पूरा डिस्कस करेंगे। दोस्तों, जब मैं क्लास लेता हूं आप सभी लोगों की, तो बच्चों के क्वेश्चन आते हैं कि सर DSSSB की वैकेंसी आने वाली है, मैंने बीएड कर रखा है, क्या मुझे पीआरटी की तैयारी करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, क्या सर मैं बाहर तो नहीं हो जाऊंगी या हो जाएंगे। तो दोस्तों आइए मैं बात करता हूं। फ्रेंड्स, इससे पहले जो DSSSB की जो वैकेंसी आई थी उसमें बीएड जो था वो इन था, उसमें बीएड इन था, यानी कि बीएड वैलिड था आप सभी लोगों का। और साथ ही साथ जो डाइट होता है, जेबीटी होता है, बीटीसी होता है, डीएलएड होता है, बीएलएड होता है, ये सारे ही प्राइमरी में वैलिड थे। मैं एक बार पुनः योग्यता को रिवाइज कर देता हूं। BEd, BTC, DElEd, DIET, BElEd, ये सारे ही प्राथमिक में वैलिड थे। इससे पहले जो notification आया था और उसकी जो ज्वाइनिंग हुई थी, उससे जो भर्ती कंप्लीट हुई है, उसमें ये सारी आर्ताएं थी और इसमें कोई निसंदेह, कोई शक नहीं है कि इस तरीके से भर्ती संपन्न हुई थी। यानी कि इससे पहले बीएड वाले वैलिड थे। अब नई वैकेंसी का notification जो है, जो गजट है, वो अभी तक आया नहीं है। नई वैकेंसी का जो गजट है वो अभी तक आया नहीं है। तो अब क्या हो सकता है, यही तो बच्चों का क्वेश्चन है कि बीएड बाहर होगा पीआरटी में या नहीं सर। तो कई सारे चैनल्स पर या कई सारी जगहों पर बच्चों को यह बताया गया कि जो बीएड है वो DSSSB से, पीआरटी से बाहर है। मेरा मानना है, मेरा कहना है कि जब वैकेंसी पहली आपकी बीएड के साथ कंप्लीट हुई तो इस भर्ती भी बीएड के साथ ही कंप्लीट होगी। अब कुछ मैं आप सभी लोगों को कुछ सिनेरियो बता देता हूं जो सुप्रीम कोर्ट से अधीन है, उसके बारे में थोड़ा बता देता हूं। देखिए दोस्तों, जो बीएड वर्सेस बीटीसी है, बीएड वर्सेस जो बीटीसी है, वर्सेस नहीं कहना चाहिए, दोनों ही हमारे स्टूडेंट हैं और आपस में कहते ना कि एक फाइट है। बीटीसी वालों का पक्ष ये है कि मेरे पास मौका सिर्फ प्राथमिक में है, मुझे इकलौता ही मौका, मेरा ही मौका होना चाहिए, मेरा ही हक है। बीएड वालों का कहना है कि जब मैं ग्रेजुएशन वालों को, जब मैं नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ ट्वेल्थ सबको पढ़ा सकता हूं तो मैं क्या कक्षा एक से पांच तक नहीं पढ़ा सकता हूं। ये दोनों का पक्ष है। दोनों लोग सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचे, वहां से ऑर्डर क्या कर लिया गया, रिजर्व कर लिया गया। ऑर्डर रिजर्व कर लिया गया है, यानी कि रिजर्व ऑर्डर का क्या मतलब होता है इसको मैं बता देता हूं आप सभी लोगों को। दोस्तों रिजर्व ऑर्डर का मतलब ये होता है कि माननीय कोर्ट को, माननीय जज महोदय जी को नब्बे दिन का समय होता है। नब्बे दिन के समय के अंतराल में उनको जो दोनों की बहस सुनी, बीएड के पक्ष ने और बीटीसी के पक्ष ने जो बहस की, उस बहस तक पहुंच करके नब्बे दिन के अंदर फैसला देना होता है। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं आप सभी लोगों से, बोले सर कितने दिन शेष हैं, तो लगभग लगभग तीस दिन तो हो चुके हैं। ऑर्डर को रिजर्व करे हुए तीस दिन हो चुके हैं। यह साठ दिन के अंदर फैसला आ जाएगा कि बीएड और बीटीसी को मैक्सिमम टू मैक्सिमम, इससे पहले ही आ जाएगा, मैक्सिमम टू मैक्सिमम खींचेगा ये साठ दिन के अंतराल पे। तो साठ दिन के अंदर ये डिसाइड हो जाएगा कि बीएड इन है कि आउट है। पहले बात तो ये, अभी आप देख भी चुके हो। अब मैं आपको बता दूं सर, तो फिर क्या सात साठ दिन से पहले अगर वैकेंसी आ गई, फिर एक क्वेश्चन आप लोगों के दिमाग में बनेगा, तो फिर सर अगर साठ दिन के अंदर अंदर वैकेंसी आ गई तो क्या फिर मुझे मौका नहीं मिलेगा? मिलेगा, क्योंकि केवीएस ने अपने नोटिफिकेशन में डाल दिया था कि बीएड वाले फॉर्म भरें, पेपर दें, जैसा न्यायालय का हक होगा, न्यायालय जिस पक्ष में फैसला सुनाएगा उसी पक्ष में इन और आउट होंगे। तो इसी तरीके से DSSSB भी कर सकता है। अगर DSSSB का तुरंत नोटिफिकेशन आ गया तो वो इस तरीके से निकाल सकता है। अदरवाइज, अच्छा मेरा ओपिनियन ये है कि हित दोनों को दिया जाएगा, जहां तक मेरा ओपिनियन है। बाकी तो माननीय सुप्रीम कोर्ट के अधीन ही है, वो जो फैसला करेंगे वो हमारा संविधान कहता है कि उसको सहर्ष स्वीकार किया जाता है, स्वीकार करना ही चाहिए। तो मैं आप सभी लोगों से कहना चाहता हूं कि मेरा ये मानना है कि बीएड और बीटीसी दोनों को ही इन किया जाएगा, जहां तक अनुमान ये है। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं आप सभी लोगों से, तो आपको ये इस वीडियो का कंक्लूजन ये मिला कि साठ दिन के अंदर अंदर फैसला आने वाला है। अगर पहले नोटिफिकेशन आ गया तो बीएड इन है ही ऑलरेडी, क्योंकि केवीएस भी कर चुका है, DSSSB अपने पहले नोटिफिकेशन में भी बता चुका है। फैसला अगर आ गया पक्ष में तो फिर वैलिड ही है, अदरवाइज फिर दिक्कत, फिर आपको जो माननीय सुप्रीम कोर्ट कहेगा वो आपको मानना पड़ेगा। थैंक यू क्लास, जय हिंद क्लास।